नमस्ते, रादे, रादे, हेलो स्टुडेंट्स, तो जैसा कि आप सबको पता है कि मैं आपको BSC 5th semester के lectures प्रोइड करा रही हूँ, बीच में मैंने question papers कराने सुरू कर दिये थे क्योंकि बहुत सारे स्टुडेंट्स के exam अल्रेडी सुरू हो गए हैं और हो चुके हैं, और इसी सीरीज में हमने जो BSC 5th semester का आपको जोलोजी का पेपर सेकेंड है, Caudit and their comparative anatomy आपको पढ़ना है, उसमें मैंने सुरू किया था, इंटेग्मेंट को पढ़ाना, ठीक है, हमने structure of इंटेग्मेंट जिसमें डर्मिस और एपिडर्मिस के बारे में पढ़ना था, कि एपिड derivative पढ़ना, ठीक है, इसके आगे की lecture में हम उसके derivatives के बारे में जानेगे, इस lecture में हम function of integument के बारे में जानेगे, तो function of integument के अगर बात की जाए, तो यहाँ पे एक word लिखा गया है, कि इसका function क्या कहा जाता है, इसको jack of all trades, इसका मतलब समझ रहे हैं, आप light का एक अलग से व mobile charger या कुछ भी लगा सकते हैं, उसको connect अगर के आप काम कर सकते हैं, उसी तरीके से integument भी आपका क्या करता है, यह perform करता है, several important function, कई सारे function क्या करता है, आपके skin में, यह integument या skin इसको कहा जाता है, vertebrate में truly पाया जाता है, और कई सारे function perform करता है, जैसे protection और कई सारे चीजे एक एक करके हम जानेंगे, ठीक है, सबसे पहला ही इसका function क्या है, protection देना, protection देना, आप सब को पता है कि integument skin को ही, skin या integument भो लगाता है, तो सबसे पहले हमारे body पे जो covering पाय जाती है, वो skin की ही पाय जाती है, तो आप सब को पता होगा कि skin कितना major role play करता हमारे अंदर की ज पे लिखा गया है कि integument our skin separates the animal from external environment, यह क्या करता है, एक barrier का काम करता है, बाहर का जो environment है, और हमारे body के अंदर का जो environment है, skin क्या करता है, यह हो गया बाहर का environment, यह हो गया आपका skin और यह हमारे body के अंदर का environment, यह क्या कर रहा है, एक बीच में दिवाल का का काम कर रहा है, एक प्रोटेक्शन लेयर की तरह काम कर रहा है ताकि जो ऐसे डारेक्ट कोई चीज हमारे बॉड़ी पे ना पड़ जाए अभी यह सोच लिजे इसकीन ना हो और डारेक्ट कोई चीज आपके बॉड़ी पर पड़े तो कितना जादे वह हामफुल हो सकता है कितनी पत्ली-पत्ली नर्स सारी सीज़े हैस्किन की नीचे ही Mir फिलो होती है तो वूट सारी सीज़े डारेक्ट की ए outta goddamn तो यह क्या करता है मिंटें रखता है कॉंस्टोंट रहने में काम करता है ठीक है इस यह क्या होते है producto प्रोटेक्टिश इस होते हैं जैसे skin होने की वज़े से पहले वो आपकी skin पे लगता है आप जिखते हैं खरोच आजाता है या कभी कभी direct blood बहने लगता है या chemical injury या आपके उपर कोई chemical डाला जा रहा है तो सोचिए अगर direct वो nerves वगेरा पर चरी जाए तो कितना effect करेंगी, skin भी क्या करती है उसके लिए protection का काम करती है protective derivative पाए जाते हैं जैसे कि scale पाए जाता है derivative मतलब उसी चीज़ का वो skin ही है लेकिन वो दूसरे form में पाए जा रहा है, है तो वो skin ही लेकिन किसी दूसरे form में पाए जाकर क्या कर रहा है protection प्राइड कर रहा है, जैसे scales पायाते हैं कई सारे animals पे bony plates फैसे में ठीक है यह humans में fat पाया जाना fat भिर कहीं जब, कहीं कहीं पे हमारे देखिए जसरी liver जो होता है ठीक है उसके side side में के गा होती है, fatty issues पायाती है fat पायाता है जो जो कि hemारे liver की injury ओने से बचाता है ठीक है feather का पाय जाना जो birds में feather पाय जा रहे है hair का पाय जाना हमारे body पे ही जो hair पाय जाता है कई सारी जगहों पे hair पाय जाता है जो protection का काम करता है तो ये क्या करता है reduce करता है कम करता है force of injury को excessive body moisture को loss होने से भी बचाता है ठीक है अगर excessive body moisture loss हो रहा है तो यह उससे भी protect करता है ठीक है और यह allow करता है entry का harmful bacteria और fungi से ठीक है यह जो harmful bacteria और fungi होते हैं उनको भी हमारी body में क्या होता है जानी नहीं देता है ठीक है तो इससे भी protection provide कर रहा है प्लेज हो गया जैसे फर हो गया प्लिमेज जिसको की feather कहते हैं ब्रिश्टल या spines जो spines पाए जाते हैं claws claws आपने देखा हुआ कई सारे निमल्स नेल्स चैसे हमें लोग में पाए जाते हूप्स हो गया antlers जो पाए जाते हैं सर पे horn हो गया ठीक है यह सब क्या करते हैं offense and defense mechanism क मतलब क्या है कि कई सारे जानौरे में आप देखते सीन जिसको कहते हैं ठीक होर्न पाए जाते हैं hooves पाए जाते हैं तो अगर उनको कोई protection मतलब किसी animal से लड़ना है या कोई उनके ओपर हमला कर रहा है तो उनके होर्न या hooves से क्या करते हैं उनके ओपर attack करते हैं तो offense अभी तो कीडे ऐसे आने लगे हैं कि अगर आप उनको किसी पत्ते पर रख दीजिए तो वो उस पत्ते की तरह दिखने लगते हैं तो इससे क्या होता है कि जो predator होगा जो उनको खाने वाला animal होगा वो confused हो जाएगा कि यह पत्ता है या animal है तो इस तरीके की coloration camouflage color कहते हैं क्य this cryptic coloration कहते हैं यह पाई जाती है जो enemies से क्या करती है protection दूस्मनों से रच्छा करती है skin pigment क्या करते हैं also ये भी protection का काम करते हैं जब solar radiation यानि कि हमारी body पे अकर solar radiation पढ़ रहा है sun की radiation पढ़ रही है तो उसमें जो हमारी body में melanin pigment पहा जाता है वो भी क्या करता है help करता है protection provide करता है ठीक है दूसरा हो गए आपका locomotion locomotion मतलब चलना ठीक है आपका locomotion हम लोगों में पाइजाता है मतलब दो पैरों से चलते हैं तो इसे कहते है बाइपीडल locomotion लोको मोशन में भी help काता ठीक है जैसे की dermal finrays in the fishes and skin webs in the feet of frog जैसे की जो fishes में dermal finray पाइजाती है वो उनके चलने में help करती है ठीक है frog को चलने में help करती है turtles, aquatic birds में भी ये पाय जाती है जो इनको help करती है water में swim करने के लिए ठीक है अदेसी pad पाय जाते है amphibians में चिपकने वाले ऐसे pads like structure होते है तो ये क्या करते हैं चिपक चिपक के चलते है claws पाय जाते है amniots में और digit पाय जाते है जो की चलने में help करते है third आपको होगे dermal endoskeleton अगर dermal endoskeleton की बात की जाए तो endoskeleton कहां पाय जाता है आपके head में पाय जाता है seal करता है जो brain को sense organ हो ठीक है आपकी जो आँखें है ठीक आपका जो brain है वो क्या है एक outer covering endoskeleton से क्या है cover है सोच लिजे अगर आपका brain के उपर iscle ना पाय जाता direct आपका brain पाय जाता और आपको चोट लगती तो आपको कितनी जादे इंजरी हो जाती क्योंकि हमारा brain जो है हमारी body के सबसे sensitive parts में से एक होता है ठीक है और सोच लिए अगर आपके brain पे चोट लग जाए ठीक है तो आपके लिए कितना harmful हो सकता है ठीक है तो इसी वज़े से हमारे brain को भी क्या करती है protect करती है skin जो है contribute करता है boni dermal armor में कई सारे extinct ostracoderm के बारे में जो आपको मैंने सुरू में ही classification पढ़ाया था तो होँ पर ostracoderms के बारे में पढ़ाया था और placoderms ये कई सारे पाजाते है living sturgeons है crocodiles है, turtles है यहाँ पर क्या होते है dermal armor पाजाते है ठीक है जो क्या करते हैं इनके protection में help करते है next की बात की जाए तो आज आता आपका secretion ठीक है अब secretion की बात की जाए तो कई सारे secretory gland पाजाते है skin secret substance having several uses कई सारे glands पाजाते है जो secretion करते है और जो हमारे क्या करता है body में help करते है जैसे की mucus gland पाजाता है aquatic forms में जैसे की face में, frog में ये क्या करता है उनकी skin को moist मतलब मुलायम रखता है और slippery ताकि फिसल सके छूट के जा सके उसमें help करता है europaigial gland birds में पाजाते है जो कि क्या करते है oil secret करते है जो feather के preening में उनको soft रखने में उनको उड़ने में help करने के लिए बहुत जादी क्या होता है helpful होता है oil form पाजाते है sebaceous gland हम लोग के human में पाजाता आपने human physiology पढ़ी होगी तो महां जब आपने glands के बारे पढ़ा होगा तो sebaceous gland का नाम आपने जरूर पढ़ा होगा और आपने 100% आपने second semester में physiology तो पढ़ी ही रखी है जो loggy में तो वहां पर आपने इसे पढ़ा ही होगा तो mammals को क्या करते है lubricate करते है उनके skin को क्या करते है protection provide करते है एक तरीके hairs में उनके पाए जाते है memory gland पाए जाते है जो कि milk का formation करते है जब भी एक newborn baby जन में लेता है छोटा बच्चा जब जन में लेता है orders पाए जाते है set glands जो कि क्या करते है opposite sex को attract करते है कई सारे जैसे aunts में आप चीटियों में देखेंगे कि एक चीटियों पीछे पीछे दूसरी चीटियों चलती है तो वो क्या करते है pheromones orders होते हैं एक तरीके से pheromones का secretion करते है lacrimal gland में यह क्या करते है जो mammose का conjunctiva होता है eyeball का उसको wash करने का काम धुलने का काम करते है तो इसलिए कभी कभी रो लेना चाहिए इनसान को आप से इससे क्या होगा कि आपकी जो conjunctiva है वो धुल जाएगे ठीक है तो ज़रूरी नहीं है कि आप रो यह मत रो लिया करिए कभी कभी खुसी के ही आसो या दुके लेकिन रो लिया करिए food storage की अगर बात कीज़ा तो thick fatty layer पा जाते है blubber under skin of seals वेल्स में जो की क्या करते है insulation का काम करते है as well as reserve food के फॉर्म में रहते है जो seals होते हैं, wails होते हैं जो blubber होती है fatty layer पा जाती है उनके skin में, ठीक है जो की क्या करते है insulation insulation का काम क्या होता है कि insulate करना किसी को ताकि क्या हो कि उनकी body से जो यह चीज़े है वो पास ना हो, ठीक है तो वो insulation का काम करते है और reserve करते है food material को temperature control की बात की जाए warm-blooded animal में क्या पाए जाते है fur, feather, scale जो की insulate करते है animal को, ठीक है जैसे हम लोग की body क्या है हम लोग warm-blooded animal है हम लोग homeo thumbs का जाता warm-blooded animal का मतलब होता है जो अपनी body temperature को constant रहता है जैसे हम लोग की body का temperature है हमारी body का temperature हमेशा 37 degrees Celsius ही रहना चाहिए अगर उसे से जादे हुआ तो भी हमें fever हो जाता है अगर उसे से कम हुआ तो भी हमें fever हो जाता है ठीक है तो उसे से बचने के लिए हमारी body पे क्या पाजाते है hairs पाजाते है birds की birds जैसे मालने जी हम लोग तो कपड़े ठंडी आगे ठीक है फिर भी हम लोगी body का temperature क्या 37 degrees Celsius ठंडी जो है उसका temperature क्या है बहुत कम है ठीक हम लोग क्या करते हैं उसको सहन नहीं कर पाते है तो हम लोग उसके लिए क्या पहनते है कपड़े पहनते है ठीक है कपड़े लेकिन जो animals है जो कपड़े नहीं पहन सकते है तो nature में उनको क्या प्रवाइड किया उनको protective layers प्रवाइड किया जैसे फर्स पाया जाना फिदर का पाया जाना जैसे birds भी homeotherms है ठीक है birds और mammals यही दो क्या है homeotherms है यानि कि इनकी body का temperature constant रहता है means changeable नहीं है और बागी जो animals है जैसे amphibians हो गए phasus हो गए reptiles हो गए तो यह क्या कर लेते हैं कि जैसा temperature आया ठीक हमाद जी ठंडी का मौसम आया तो अपनी body का temperature भी कम कर लेते हैं गर्मी का मौसम आया तो अपनी body का temperature उस हिसाब से adjust कर लेते हैं हम लोग कपड़े पहन ले रहा है अपने आपको इंसुलेट कर ले रहा है उसी तरीके से फैदर इसके लिए सब का पाय जाना पाय जाता है ठीक है कंजर वाडी हीट इन cold climate cold climate से बचने के लिए sweat glands पाय जाते है mammal में ठीक है गर्मियों में क्या होता है इसके बाद अगर ठंडी ठंडी हावा चले है कुछ भी आप पैन चला रहे है तो हमारी बॉड़ी क्या होती एक्दम ठंडी हो जाती है cool हो जाती है तो यह भी क्या करते है हमरे temperature को control करते है ठीक है last but not least excretion excretion क्या होता है excess water, salt, urea यह सब हमारी बॉड़ी में जो आ जाते है उनका sweat gland के थुरू निकलना ठीक है excret हो जाना gill of marine fishes contain chloride secreting जो gills होती है उसमें क्या होता chloride को secret करने की cells पाजाती है तो इस तरीके से excretion करके भी हमारे बॉड़ी को क्या होता है protection होता ठीक है की vertebrates में में लिपाया जाता है तो हमें comparative anatomy vertebrates की पढ़नी है तो हम उसके ही respect में बताएंगे कि क्या चीज़े हो रही है तो आसा करती हूँ कि यह चीज़ा आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी कि कि किस तरीके से function करता है integument ठीक है integument का function आपको बहुत अच्छे समझ में आया होगा मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में तब तक के लिए पढ़ते रहे हैं बढ़ते रहे thank you everyone